हेलो दोस्तों, niftytrader के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे gap theory के बारे में। Gap theory की शुरुआत करने से पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं कि गैप क्या होता है और ये किसे रिप्रेजेंट करता है। तो सबसे पहले गैप जो है बाकी पैटर्न्स के मुकाबले थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पर गैप यूजुअली जो है वो बताता है कि जो सेंटिमेंट है वो इंक्रीज हो गया है, बहुत तेजी से सेंटिमेंट बढ़ गया है, उसकी उग्रता बढ़ गई है। जबकि बाकी जो पैटर्न्स होते हैं, बाकी जो भी चीजें हम technical analysis में पढ़ते हैं, वहां पे ये बताया जाता है कि सेंटिमेंट बदल रहा है। जैसे मान लो रिवर्सल पैटर्न की बारे में बात करेंगे या फिर हम किसी कंसोलिडेशन पैटर्न के बारे में बात करेंगे, वहां पर हम बात करेंगे कि सेंटिमेंट किस तरह का है, सेंटिमेंट कैसे बदल रहा है। यहां हम बात करेंगे कि सेंटिमेंट बढ़ गया है। अब दूसरी बात जो है वो इंपॉर्टेंट ये है कि गैप होता क्या है। तो सबसे पहले ये है कि अगर जो आज का मेरा ओपनिंग प्राइस है वो प्रीवियस डे के रेंज के बाहर है, अगर ऊपर की ही तरफ है तो उसे गैप अप कहेंगे और नीचे की तरफ है तो उसे गैप डाउन कहेंगे। दूसरा, इस चीज को हम ट्रू गैप भी कहते हैं और इसी पर हम फोकस भी करेंगे और इसी गैप की डेफिनेशन को हम niftytrader की एप्लीकेशन में भी ज्यादातर यूज करते हैं। अब niftytrader में आपने कई बार देखा होगा कि गैप जो है फिल हो जाता है। अब फिल होने का मतलब यह है कि ओपन तो हुआ था वो रेंज के बाहर, लेकिन ड्यूरिंग the day price जो है मूव किया, शायद नीचे आया या प्राइस ऊपर गया वापस से, और उस दौरान उसने जो गैप था, जो प्राइस रेंज के अंदर गैप था, उसको फिल कर दिया है। तो आज का प्राइस जो है और कल का जो प्राइस था वहां पर कहीं ना कहीं ओवरलैप आ गया है। ये कंसेप्ट समझने के बाद में अब हम जाते हैं gap theory पर, जिसे हम trading में बहुत ज्यादा यूज कर पाएंगे। तो gap theory जो है वो चार तरीके के gaps को डिफाइन करती है और ये gaps जो हैं इनकी पोजीशन के हिसाब से इनको नाम दिया गया है। सबसे पहला आता है कॉमन गैप। कॉमन गैप जो है यूजुअली ये होता है कि जब मार्केट एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, मार्केट कोई बहुत तेजी से मूव नहीं कर रहा है ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, अप ट्रेंडिंग या डाउन ट्रेंडिंग मार्केट नहीं है, उस समय ये गैप अकर करते हैं। एक रेंज में मार्केट होगा। ये जो gaps हैं काफी कॉमन होते हैं और इनका कोई भी मेजर कंसीक्वेंस नहीं होता है। इसे आप बहुत ज्यादा trading में यूज नहीं कर सकते हैं। हालांकि because ये गैप जो है most of the times 90% times ये गैप जो है फिल हो जाता है, तो इसे trading के लिए आप यूज नहीं कर सकते हैं। लेकिन छोटे मोटे प्रॉफिट निकालने के लिए हार्डली 2 पॉइंट 3 पॉइंट निकालने के लिए, जैसे निफ्टी जैसी चीज है, निफ्टी पर आप 2 3 4 5 पॉइंट निकाल सकते हैं, जिसे स्काल्पिंग भी कहते हैं, उतना कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं कर सकते हैं। कॉमन गैप के बाद में अब हम बात करेंगे ब्रेक अवे गैप की। तो जो ब्रेक अवे गैप है ये यूजुअली एक रेजिस्टेंस को या सपोर्ट को ब्रेक करेगा। मान लीजिए एक गैप अप दिया, एक मार्केट जो एक रेंज में ट्रेड कर रहा था उसने एक गैप अप दिया और ये गैप अप इतना स्ट्रांग मूवमेंट था कि इसने एक रेजिस्टेंस जो पहले इतने दिन से रेजिस्टेंस बना हुआ था उस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। तो इसे हम काफी बुलिश इंडिकेशन मानेंगे और साथ ही साथ ये भी मानेंगे कि ये एक नए ट्रेंड की शुरुआत है एक तरह से। ये जो ब्रेक अवे गैप है ये आपको बहुत ज्यादा कॉमनली नहीं दिखेगा अपने चार्ट के ऊपर, क्योंकि जनरली ये सिर्फ ट्रेंड की शुरुआत में ही अपीयर होता है। शायद एक बार या हो सकता है कभी एक आध बार दो बार अपीयर हो जाए, लेकिन मोस्टली आपको एक ही बार ये चार्ट पर दिखाई देगा। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप जब एक नया ट्रेंड शुरू होने वाला है या अभी अभी जब ट्रेंड रिवर्स हुआ है, आप उसको पकड़ लेते हैं with this break away gap. यहाँ पर एक जो डाउनसाइड है वो ये है कि मोमेंटम जो है अभी भी मार्केट के पास में नहीं है। जो मोमेंटम है वो धीरे धीरे बिल्ड होता है, अभी सिर्फ रिवर्सल हुआ है, मोमेंटम नहीं आया है। तो ये रिवर्सल जो है इसलिए आपको काफी लंबे समय तक होल्ड करना पड़ सकता है। हो सकता है एक बार मार्केट पुल बैक भी ले ले, हो सकता है एक बार वापस रिट्रेस भी कर ले अपने मूवमेंट को थोड़ा बहुत, लेकिन जो पहले वाली रेंज थी उसके अंदर क्लोजिंग वापस नहीं देना चाहिए। अगर इस रेंज के अंदर इसने क्लोजिंग दे दिया है तो हम इसको बोल देंगे कि स्टॉप लॉस हो गया है, अब इस ब्रेक अवे गैप की अब वैल्यू खत्म हो चुकी है। तो एक तो हमें इसे लंबे समय तक होल्ड करना पड़ेगा अगर हमें ज्यादा प्रॉफिट लेना है, और अगर हमें इस ट्रेंड का पूरा जो है जूस, हमें इसका अगर जूस चाहिए तो हमें इसका लंबे समय तक होल्ड करना पड़ेगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है वो है वॉल्यूम। ब्रेक अवे गैप जब भी होगा तो वहां पर 3 से 4 गुना एवरेज वॉल्यूम का कम से कम होना चाहिए उस पर्टिकुलर कैंडल में। अगर मान लीजिए आज गैप अप दिया है और जो है हमें लग रहा है कि ये गैप अप के साथ में इसने ब्रेक अवे गैप भी दिया है और क्लोजिंग प्राइस जो है वो भी इंपॉर्टेंट होता है, क्लोजिंग प्राइस रेंज के बाहर है जो उस दिन का क्लोजिंग है। अब वॉल्यूम पर भी हमें फोकस करना पड़ेगा कि वॉल्यूम जो है, अगर वॉल्यूम हैवी है उस पर्टिकुलर कैंडल में तब ये पैटर्न और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। लेकिन अगर वहां पर वॉल्यूम आपको नजर नहीं आ रहा है तो ये हो सकता है एक तरह से फेक सिग्नल हो वहां पर हमारे लिए। तो ये दो तीन चीजें इसे आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी। इसके बाद हम बात करते हैं रन अवे गैप। अब यहाँ पर रन अवे गैप जो है ब्रेक अवे गैप के बाद में आ रहा है। इसको डिफाइन किस तरह से किया जाएगा कि एक मार्केट जो है ट्रेंड यहाँ पर शुरू हो चुका है, ब्रेक अवे होने के बाद में ट्रेंड की शुरुआत हो चुकी है। ट्रेंड मान लीजिए अप ट्रेंड है मार्केट के अंदर, तो मार्केट ऊपर जा रहा है, लेकिन गैप देने के बाद में जब ब्रेक अवे गैप के बाद में ये रन अवे गैप आता है तो इसका मोमेंटम सडनली जो है बहुत तेजी से इसका इंक्रीज हो जाता है इस ट्रेंड का। और जब मोमेंटम आ जाता है एक प्राइस के अंदर तो प्राइस बड़ा तेजी से भागेगा और जो प्रॉफिट है अगर आपने उसकी डायरेक्शन में ट्रेड ले रखा है तो आपका प्रॉफिट भी उतनी ही तेजी से भागेगा। तो ये जो है बड़ा एक्साइटिंग टाइम होता है, ये असेंडिंग फेज जो होता है मार्केट का, उसके दौरान आप multiple run away gap ups देख सकते हैं जहां पर प्राइस बहुत तेजी से इंक्रीज हो रहा है, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन होगा, फिर सडनली आप देखेंगे कि एक और वापस से रन अवे गैप दिया है यहाँ पर, और मल्टीपल रनअवे gaps इस एक ही ट्रेंड के अंदर आ सकते हैं। रनअवे गैप के बाद में एक जो लास्ट गैप टाइप है वो है एग्जॉशन गैप। अब मल्टीपल रनअवे gaps के बाद में आप देखेंगे कि प्राइस जो है स्टॉक का बहुत एक्सपेंसिव हो गया है, अब थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस लेवल पे भी टच करने लग गया है, या फिर अब जो है इन्वेस्टर्स जो थे, हमारे ट्रेडर्स थे, उनको अब रियलाइज होने लगा है कि जो उनके पास में स्टॉक है वो काफी अच्छे दामों पर पहुंच गया है और अब इसको जो है मुनाफा वसूली का समय आ गया है, जिसे प्रॉफिट बुकिंग कहते हैं, उसका समय आ गया है। तो ये एक गैप अप आने के बाद में, एग्जॉशन गैप उसे बोलते हैं, जब एक गैप अप आने के बाद में अब धीरे धीरे वहां पर सेलिंग प्रेशर शुरू हो जाता है और अगले 2-3 दिन में या सेम डे में आप देखेंगे कि एक जो कैंडल है वो बियरिश बनना शुरू हो जाएगी। बियरिश कैंडल के साथ में आप ये देखेंगे जो गैप आया था, जो ये लास्ट गैप आया था, वो गैप भी धीरे धीरे 1 या 2 दिन में या 3 दिन में धीरे धीरे फिल होने की तरफ जाएगा। अब जो है उसे सपोर्ट नहीं मिल रहा है, अब ज्यादातर वो रेजिस्टेंस से टकराकर और नीचे आने की कोशिश कर रहा है, धीरे धीरे सेलिंग प्रेशर बिल्ड हो रहा है और यहाँ पर जो है या तो हमारा ट्रेंड खत्म होने को आ गया है या फिर हो सकता है कि ये रिवर्सल के भी साइन दे सकता है इस पॉइंट पर आकर। तो रिवर्सल जो है उसके लिए तो हमें कुछ और सिग्नल्स की वेट करना पड़ेगा, लेकिन जब एग्जॉशन गैप आता है तो कम से कम आपको अपनी जो ट्रेडिंग पोजीशन है उसको बुक कर लेना चाहिए, जो अभी तक आपने रनअवे गैप के बाद में या ये अपने ब्रेक अवे गैप के बाद में जो पोजीशन आपने इनिशिएट करी थी उसको कम से कम आप बुक करना शुरू कर देना चाहिए। प्रॉफिट बुकिंग का अब समय आ गया है और कुछ वेट करेंगे अब नया ट्रेड लेने से पहले, अभी इस स्टॉक को टच नहीं करेंगे जब तक हमें क्लियर सिग्नल नहीं मिल जाता है कि ये ऊपर जाना है या नीचे जाना है। लेकिन अभी ये कंफर्मेशन है कि अब मोमेंटम खत्म हो चुका है, जो पहले इसमें उग्रता थी कि जो प्राइस इंक्रीज हो रहा था, अब वो चीज नहीं रही है। तो अब हमें यहाँ पर प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है और वेट करना है कि नया सिग्नल, नई इंफॉर्मेशन कुछ आए तो उसके बेस पर हम वापस ट्रेड इनिशिएट कर पाए। Thank you so much, आपने इस सेशन को होपफुली एंजॉय किया होगा और हम और भी वीडियोस लेकर आएंगे बहुत जल्दी। Thank you.